अयूप की पुस्तक अध्याय अठाराह तब शुही बिल्दद ने कहा तुम कब तक फंदे लगा लगा कर वचन पकड़े रहोगे? चित लगाओ, तब हम बोलेगे, हम लोग तुम्हारे दुष्टी में क्यो पशु के तुल्य समझे जाते और अशुध्ध ठहरे हैं, हे अपने को क्रोध में फड़काने वाले, क्या तेरे निमित्त पुथ्वी उजड जाएगी, और चट्टान अपने स्थान से हट जाएगी तो भी तुष्टों का दीपक बुझ जाएगा, और उसकी आग की लव न चमकेगी, उसके डेरे में का उजियाला अंधेरा हो जाएगा, और उसके उपर का दिया बुझ जाएगा, उसके बड़े-बड़े फाल छोटे हो जाएगे, और वह अपनी ही युक्ति के द्वारा गिरेगा, वह अपना ही पाव जाल में फसाएगा, वह फंदों पर चलता है, उसकी एड़ी फंदे में फस जाएगी, और वह जाल में पकड़ा जाएगा, फंदे की रसिया उसके लिए भूमी में और जाल रास्ते में छिपा दिया गया है, और चारो और से डरावनी पर आएगी, उसके पीछे पढ़कर उसको भरमाएगी, उसका बल दुख से घट जाएगा, और विपक्ति उसके पास ही तयार रहेगी, वह उसके अंग को खा जाएगी, बरन काल का पहलोठा उसके अंगों को खा लेगा, अपने जिस देरे का भरोसा वह करता है, उससे वह पहुचाया जाएगा, जो उसके यहां का नहीं, वह उसके डेरे में बास करेगा, और उसके घर पर गंधक छितराई जाएगी, उसकी जड़ तो सुख जाएगी, और डालिया कट जाएगी, पृत्वी पर से उसका स्मरन मिट जाएगा, और बाजार में उसका नाम कभी न पड़ेगा, वह उजी आले से अंधियारे में धकेल दिया जाएगा, और जगत में से भी भगाया जाएगा, उसके कुटंबियों में उसके कोई पुत्र पाउत्र न रहेगा, और जहां वह रहता था, वहां कोई बचा न रहेगा, उसका दिन देखकर पुरवी लोग चकित और पश्चिम के निवासियों के रोय खड़े हो जाएंगे। निसंदेह कुटिल लोगों के निवास ऐसे हो जाते हैं और जिसको परमेशुर का ज्यान नहीं रहता, उसका स्थान ऐसा ही हो जाता है।